सभी को नमस्ते। नमस्ते तारा प्रसन्ना भैया, कुमार भैया नमस्ते। यहाँ पे राजेश कुमार भैया को सुनना चाहेंगे। राजेश कुमार भैया प्रोफेसर हैं और हेड हैं अगर तंत्र एंड विधि विधायक आयुर्वेदा महाविद्यालय औरंगाबाद महाराष्ट्र में। भैया ने 2023 जनवरी में ही अपना पहला यूएचबी वन इंट्रोडक्टरी एफडीपी की थी और फिर मार्च में यूएचबी टू एफडीपी भी की थी और अभी हमारे साथ यूएचबी थ्री एफडीपी में बने हुए हैं इस पूरे सत्र में। तो स्वागत है भैया आपका, नमस्ते।
जी, बहुत बहुत नमस्ते सभी को प्रणाम। मैं अपनी शेयरिंग रख रहा हूँ। जैसा कि आपने मेरा शॉर्ट में परिचय दिया है और थोड़ा सा उसको मैं ऐड कर देता हूँ। मैं यहाँ आयुर्वेदिक कॉलेज औरंगाबाद में है, सी एस एम एस आयुर्वेद महाविद्यालय औरंगाबाद में, वहाँ मैं प्रोफेसर और हेड ऑफ डिपार्टमेंट के पोस्ट पे कार्यरत हूँ और एक्स वाइस प्रिंसिपल भी मैं रह चुका हूँ। और मेरी पत्नी जी हैं जो उसी कॉलेज में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। आयुर्वेद का एक सब्जेक्ट है आयुर्वेद सिद्धांत, तो वो सब्जेक्ट वो पढ़ाते हैं और वो भी यूएचबी से जुड़े हुए हैं। उनका नाम डॉक्टर उज्ज्वला दिवेकर है और वो हर सत्र से जुड़े हैं। मॉर्निंग सेशन उन्होंने भी यूएचबी वन, यूएचबी टू और मॉर्निंग सेशन लगातार अटेंड करते आ रहे हैं। और मेरी एक बच्ची है जिसका नाम श्रुति उपाध्याय है और वो पूना में फ्लेम यूनिवर्सिटी वहाँ से एमबीए कर रही है मार्केटिंग में और मास कम्युनिकेशन में। आ, मेरी मम्मी जबलपुर में रहती है एमपी में। मेरी तीन सिस्टर हैं जो कि जिनकी दो की शादी हो चुकी है और एक अभी एजुकेशन में है। तो इस तरीके से मेरा एक परिवार है। और जैसे परिवार की बात हम कर ही रहे हैं तो यूएचबी एक हमारा बहुत बड़ा परिवार है जिनके जिसके माध्यम से हम सभी लोगों में अपना परिमार्जन कर सकते हैं और कर रहे हैं। और आ, इन बातों से अब मैं अपनी शेयरिंग शुरू कर रहा हूँ। मेरी जर्नी यूएचबी में आठ महीने करीब करीब कंप्लीट होने जा रही है और यूएचबी के माध्यम से जो मैंने ऑब्जर्व किया है, जो सीखा है, जो अभी सीख रहा हूँ, इन चीजों से मुझे लगता है कि अभी बहुत सारा मुझे जानने और समझने की जरूरत है। इसके पहले मैंने कभी यूएचबी के बारे में सुना नहीं था। मेरा पहला अनुभव जो है वो फर्स्ट इंट्रोडक्टरी यूएचबी से ही आया है और वो अनुभव मुझे बहुत आनंददायक रहा और मुझे यह महसूस हुआ कि ऐसे बहुमूल्य एवं स्वयं विकास के लिए जो कि समाज उपयोगी है कार्यक्रम में मैं पहले क्यों नहीं ज्वाइन हो सका या क्यों नहीं जुड़ सका, तो इसका मुझे हमेशा खेद रहता है। मेरे दृष्टि से यूएचबी सिर्फ एक कोर्स नहीं है, ये एक जीवन जीने की शैली है जिसमें हर पल हर समय व्यक्ति अपने विकास के लिए अपने प्रॉब्लम को और खुद को समझकर संबंधों को ध्यान में रखते हुए और अगर जीने की कोशिश करे तो जीना बहुत आसान हो सकता है। और बहुत सारी व्यक्तिगत समस्याएँ, पारिवारिक समस्याएँ, सामाजिक समस्याएँ और अन्य समस्याएँ कम हो सकती है। उदाहरण के तौर पर पहले यूएचबी जब मैं कर रहा था तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चनिंग होती थी मेरे तरफ से, और क्वेश्चनिंग होती थी तो उसमें बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन रहते थे जिसका आंसर अभी मेरे पास है और उस वक्त नहीं हुआ करते थे। तो ये बहुत बड़ा एक चेंज मेरे अंदर आया है। तो जैसे उदाहरण के तौर पर एक ही बात मैं करूँगा, फिजिकल फैसिलिटीज की बात उस वक्त होती थी और ये बात बहुत गौर से समझ में आती थी कि हमारे को जितना जरूरत है उतना ही हम लोगों ने रखना चाहिए, जितनी जरूरत है उतना ही आप अपना धन जो है उस पर व्यय करें और जीने में जितना हो सके सुखपूर्वक जिए। तो सुखपूर्वक जीने के लिए मैं को समझना बहुत जरूरी है और मानव को समझना बहुत जरूरी है। तो जैसे फिजिकल फैसिलिटीज की बात मैं कर रहा था उदाहरण के तौर पर, तो व्यक्ति की जरूरत सिर्फ तीन ही चीज, तीन चीजों की ज्यादा जरूरत है, रोटी, कपड़ा और मकान। तो आदमी इसी के लिए सर्विस करता है, बहुत सारा धन जो है जमा करने में लगा रहता है। तो यूएचपी से मैंने ये सीखा है कि जितनी जरूरत है उतना ही आप धन का संग्रह करें और बाकी जरूरत नहीं है। जितना आपको कपड़े लगते हैं उतना ही आप कपड़े लीजिए, जिससे आपको सिर्फ शरीर को ढकने के लिए और शरीर का प्रोटेक्शन करने के लिए ही यूज हो। जैसे मानव के बारे में बात करना है तो मुख्य रूप से मैं के रूप में अगर बात करते हैं तो मैं को देखना, कुमार भैया जी ने बहुत अच्छे से हमको एक्सरसाइज कराया था और उसमें पाँच पाँच दस दस मिनट की एक्सरसाइज कराए थे, जिसमें मैं को अनुभूति करना और उसको समझने की बहुत सारी चीजें बताई थी। तो वो सब चीजें चल रही है। उसी तरीके से प्रकृति के बारे में अगर हम बात करें तो प्रकृति के करीब हम है, बहुत नजदीक है और उसके संरक्षण के लिए, पोषण के लिए बहुत सारा हम समय उसमें देते हैं। जैसे प्लांटेशन के लिए हम उसमें काम करते हैं। और अस्तित्व की बात अगर करते हैं तो अणु परमाणु से बना हुआ शरीर, इसके तरफ ध्यान जाता है। वहीं शून्य की तरफ ध्यान जाता है कि शरीर में शून्य का जो महत्व है वो कुमार भैया जी ने बहुत अच्छे से बताया था और एक्सरसाइज भी उसके हिसाब से कराए थे। तो ये सब चीजें कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में बैठा रहता है और उसके हिसाब से हर पल हर क्षण जो हम अपना आचरण करते हैं मानवीय आचरण के अनुरूप होना चाहिए और कोई व्यक्ति को किसी व्यक्ति से दुख या पीड़ा न हो, इसका विचार हमेशा मन में रहता है। तो और एक्सरसाइज वन की अगर मैं बात करता हूँ तो उसमें मैं और स्वयं चैतन्य के द्वारा स्वयं को मैं चल रही कल्पनाशीलता और भाव विचार को देख पाता हूँ, जिससे स्वयं में सहज भाव, स्वभाव, मानवीय स्वभाव के अनुरूप भावों को देखते हुए उसकी कोशिश करता हूँ और इन भावों को निरंतर बनाए रखने में मदद चाहता हूँ और सहज भावों के साथ हम संगीत और आराम में रह सकते हैं और सुखी रह सकते हैं। जैसा कि विरोध भाव में जीना सहज नहीं होता है और ये मैं बराबर कोशिश करता हूँ कि मेरी बातों से किसी को कोई कुछ दुख न पहुँचे या किसी के बातों के द्वारा मुझे दुख न पहुँचे। इसका निर्णय जो है हमेशा मैं मैं में लेता हूँ और इसके आधार पे ही मैं सुख और दुख का जिम्मेदार मैं ही हूँ, दूसरा कोई भी नहीं होता है। अब मैं किसी के आलोचना या टिंगल या मेरे ऊपर किसी का हंसना, उसके ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं देता हूँ और किसी को बिना समझे बगैर मैं कोई बात करता नहीं हूँ। अपने परिमार्जन के लिए, सुधार के लिए हमेशा तत्पर रहता हूँ। मेरे निर्णय लेने का आधार समझ ही होता है। मैं समझदारी के साथ निर्णय लेता हूँ और उसमें भी मान्यताएँ रहती हैं, लेकिन कभी-कभी ये मान्यताएँ बहुत ही प्रभावी होती है, लेकिन फिर भी उसको समझ बूझकर और उसको निर्णय लेने को मैं निर्णय लेता हूँ और उसके हिसाब से वो निर्णय जो लेता हूँ वो दूरगामी परिणाम देते हैं, जिससे मैं सुखी होता हूँ। उसी तरीके से संबंध, व्यवस्था और सह अस्तित्व का भाव मुझे सहज स्वीकार है और मैं इन संबंधों के संबंधों को जितना सुदृढ़ बना सकूं, जितना अच्छा बना सकूं और अच्छी व्यवस्था के अनुरूप सह अस्तित्व के साथ मुझे ये सब सहज स्वीकार है और इसलिए इसमें मेरा समझना मूलभूत आवश्यकता है और इसको समझते हुए ही मैं अपने कार्य को निर्णय के द्वारा कार्य को परिणाम के रूप में देखता हूँ और करता हूँ और इसी के द्वारा सभी का विकास जुड़ा हुआ है। इस क्षण मैं निर्णय पूर्वक अपने भाव को संबंध व्यवस्था और और सह अस्तित्व को भाव को सुनिश्चित करता हूं मैं, और निरंतर सुखी रहने में मदद होता है। हर क्षण ऐसा सुनिश्चित करके मैं निरंतर सुखी होता हूँ। इसे संपूर्णता में समझने के आधार पर हमारा भाव सहज रूप से संबंध व्यवस्था और सह अस्तित्व के अर्थ में होता है, जिससे हम निरंतर सुखी हो सकते हैं। और अभ्यास टू में जो मैं मेरे अंदर जो चेंजेस आए हैं वो इस तरीके के आए हैं जो मैं थोड़ा सा रख रहा हूँ शॉर्ट में। आ, मैं चैतन्य और शरीर के बीच में होने वाला आदान प्रदान को देख पा रहा हूँ और देखने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन ये चीजें इतनी जल्दी हो नहीं सकती है, कारण इसमें अभ्यास की बहुत जरूरत है जिसमें वो चीजें मैं देख सकूं। तो अभी अभ्यास जैसे अभ्यास वन एंड टू का जो चार महीने का जो कोर्स होने वाला है वो मैं करूंगा, उसमें बहुत सारी चीजें और क्लियर हो जाएगी। तो मैं उधर बराबर ध्यान देता हूँ। मैं और शरीर के बीच में सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, इसका हमने अभ्यास भी किया है और बहुत सारी चीजें उसमें से निकल के आई है कि मैं और शरीर के बीच जो सूचनाएं होती है उसका आदान प्रदान जो है हम अनुभव किए और देखे। शरीर को क्या संकेत देना है, किस संवेदना को पढ़ना है, इसका निर्णय मैं ही लेता हूँ, कोई और नहीं लेता है। और मैं संवेदनाओं से दूर होते हुए भी संवेदनाओं को पढ़ पा रहा हूँ और मैं और शरीर की दूरी जो है वो दिखाई देती है। और बाह्य परिस्थितियों का प्रभाव शरीर पर पहुंचता है, उसे मैं निर्णय पूर्वक पढ़ लेता हूँ और उसे अर्थ देता हूँ, उससे किसी भी प्रकार से प्रभावित नहीं होता हूँ, ऐसा मेरा मानना है। और उस निर्णय के आधार पे अगर हम कोई प्रतिक्रिया करते हैं तो वो प्रतिक्रिया सही होती है, ऐसा मुझे समझता है। बाह्य परिस्थिति का शरीर पर प्रभाव और तथा मेरा निर्वाह प्रति प्रतिक्रिया पूर्वक परतंत्र पूर्वक जीना मुझे संबंधों के साथ जीना पसंद है और सहज स्वीकृति है। इसलिए मैं हमेशा ये चाहता हूँ कि संबंधों के साथ और सुखपूर्वक जिया जाए और जिसके वजह से दूसरे भी आ, मेरी तरह ही है, मेरी तरह ही वो भी इंसान है, तो जैसा मैं सोच रहा हूँ वैसा वो अगला व्यक्ति भी सोच रहा है। तो ये सभी चीजें जो चेंजेज आ रहे हैं मेरे अंदर, ये बहुत अच्छे चेंजेज है और जिसकी वजह से बहुत बार मेरे मुझे गुस्सा भी आता था, तो मेरा गुस्सा भी बहुत सारा कम हुआ है। और हम एक टीचर है और फिजिशियन है, हमारा काम पेशेंट को चेक करना है, उसको अच्छी तरह से समझ लेना है, उसके दुख दर्द को जानना है और जानने के बाद उसको जो कुछ भी दवाइयाँ देना है वो हम देते हैं। लेकिन दवाइयाँ देने से पेशेंट सिर्फ अच्छा नहीं होता है। हमारा ऐसा मानना है कि उसके जब तक उसके अंदर हम आ, अंदर की जानकारी निकाल के उसके प्रॉब्लम तक जब तक पहुँचते नहीं तब तक उसको हम ठीक से अच्छा नहीं कर सकते। तो एक चिकित्सक हूँ मैं, तो चिकित्सक का काम समाज के लिए तो चल ही रहा है, हम वो काम करते ही है। मेन उद्देश्य ये है कि पेशेंट को जो भी तकलीफ है उसको किसी दवाई के माध्यम से थोड़ा कम हो जाता है, लेकिन जब हम उसके अंदर बातचीत करते हैं, जितना उसकी शेयरिंग हम अपने तरफ लेते हैं, उसके प्रॉब्लम को समझते हैं और फिर उसको इलाज करते हैं, तो बहुत दूर तक असर होता है और वो हमेशा वो व्यक्ति डॉक्टर को याद करता है। अपने संस्कार मान्यता आधारित होने के साथ साथ जोड़कर उसका अर्थ निकालता हूँ और मैं उससे प्रभावित भी होता हूँ, अपने भाव विचारों को बनाता हूँ और अच्छे भाव समय समय पे बनते हैं और बिगड़ते भी रहते हैं। उसी से सुखी और सुख और दुख मैं होता हूँ और मैं उसी के अनुरूप प्रतिक्रिया पूर्वक प्रस्तुत होता हूँ। जिम्मेदारी पूर्वक मैं जीना चाहता हूँ, स्वतंत्रता पूर्वक जीना चाहता हूँ। मैं संवेदनाओं का निर्णय पूर्वक पढ़ता हूँ और अपने स्वभाव निश्चित भाव में बने रहते हुए भी स्वयं में सुखी रहने की कोशिश करता हूँ। संवेदनाओं से अप्रभावित संवेदनाओं से अप्रभावित होते हुए ये सब चीजें मैं सुखी में रहने की हमेशा कोशिश करता हूँ। संवेदनाओं को पढ़ने के आधार पर हम बाहर की घटनाओं को, दूसरों का कार्य व्यवहार का आकलन करते हैं। दूसरों का व्यवहार, कर्म जैसे कार्य, ध्वनि, शब्द, अर्थ, दूसरों के व्यवहार का कार्य भाव के बारे में मेरा आकलन, बाह्य भौतिक रासायनिक घटना, शारीरिक प्रभाव, संवेदनाओं, सूचनाओं, घटना के बारे में मेरा आकलन मैं करता हूँ और उसको आकलन करते हुए आ, मैं अपने शरीर की स्थिति का आकलन करता हूँ, जिसमें शरीर में कोई घटना होती है तो संवेदना आती है, शरीर के बारे में मेरा आकलन होता है। इस आकलन के आधार पर मैं पूरकता का निर्वाह करता हूँ और मैं जिम्मेदारी पूर्वक लोगों के सामने प्रस्तुत होता हूँ और ये जिम्मेदारी का जिम्मेदारी का प्रभाव मेरे अंदर होता ही है। मेरा होना शून्य के साथ अस्तित्व में बना हुआ होता है। अभी मैं थोड़ा सा मेरे जो आचरण में बदला हुआ, जो चेंजेज हुआ, वो मैं एक शेयरिंग कर रहा हूँ एक्सपीरियंस के बारे में। आ, मेरे आचरण में बदलाव आया है और ऐसा मैं महसूस कर रहा हूँ पिछले चार महीने में जो मेरे अंदर चेंजेज आए हैं, जो यूएचपी के थ्रू मैं वो व्यक्त कर रहा हूँ। व्यक्ति व्यक्ति में भाव या भेद न करते हुए जो समाज में चल रहा है उसके प्रति मैं ज्यादा संवेदनशील हूँ और लोगों के प्रति अब जागरूकता बढ़ी है। अब मैं किसी के बारे में आ, कोई जैसे कोई व्यक्ति सामने नहीं है उसकी बुराई करना, ये चीजें अभी बहुत सारी चीजें दूर हो गई है। मेरे बारे में कोई व्यक्ति अगर न रहते हुए बुराई करता है और बात मेरे सामने तक आती है तो उसमें मैं विचलित न होते हुए वो चीजों का ध्यानपूर्वक पहले देखता हूँ और जरूरत पड़ी तो उस व्यक्ति से मैं बात करता हूँ और अपनी बातों को रखता हूँ और जिससे वो संवाद से वो चीजें दूर हो जाती है और उसके भावों को भी जानने की कोशिश करता हूँ और संवेदनाओं के प्रति ज्यादा जागरूक रहता हूँ। इसी प्रकार परिवार के सदस्यों के प्रति मेरा संबंध मजबूत करने की कोशिश करता हूँ, उनके भावों को समझने की कोशिश करता हूँ और समझ को बढ़ाकर विचार पूर्वक व्यवहार करता हूँ। इसी तरीके से समाज के प्रति मेरी जागरूकता बढ़ी है और नेचर प्रेमी हम लोग हैं तो बहुत सारा प्लांटेशन के उसमें बहुत सारे समाज सेवी संस्थाएं हैं जिससे जुड़कर हम वो प्लांटेशन करते हैं। और उसके साथ साथ हेल्थ के बारे में थोड़ा अगर मैं बात करूं तो मैं मैराथन रनर हूं और रनर में हमेशा एक एक कॉम्पिटिटिव की भावना रहती है कि उसको फर्स्ट आना है। तो यूएचबी से मेरा एक ये भावना बढ़ी है कि जैसे उसमें बताया जाता था कि कंपटीशन की भावना न रहते हुए सिर्फ अपने भावों को ध्यान देते हुए और अपने काम को करना है। तो उसके हिसाब से मैं जब भी दौड़ता हूँ तो मुझे ये हमेशा समझ में आता है कि हम हमारे स्वास्थ्य के लिए दौड़ रहे हैं, न कि मेडल पाने के लिए और न कि उत्साह पाने के लिए, न कि प्रसिद्धि पाने के लिए। तो ये विचार कुछ मेरे जो मुझे यूएचबी के माध्यम से चेंज हुआ है वो मैं आपके सामने रखा हूँ। समय की बात है तो मैं कितना समय दे सकता हूँ, तो मैं अभी करीब करीब दो घंटे तो देता ही हूँ। इवनिंग में जो हेल्थ सेशन चलता है उसमें मैं बराबर बना रहता हूँ और अपनी शेयरिंग उसमें करता हूँ और जहाँ भी जरूरत मेरी पड़ती है वहाँ पे मैं सामने रहता हूँ और उसमें कुछ न कुछ हम लोगों की मदद करने में, हेल्थ को सुधारने में अपना योगदान देते हैं। तो समय कम से कम हम दो घंटे तो अपने परिमार्जन के लिए दे रहे हैं और और भी समय हम दे सकते हैं। और कमिटमेंट की बात है तो मुझे जो भी काम अगर आप लोग देते हैं या मुझे मिलता है या जिसमें मेरा इंटरेस्ट है वो सब काम मैं करने में ज़्यादा तत्पर रहूँगा और ज़्यादा ज़्यादा समय देने की कोशिश करूँगा। जबकि मैं पेशेंट देखता हूँ, थोड़ा टाइम कम मिलता है, तो टाइम कम मिलता है ऐसा बोल के मतलब एक ऐसा भी हो सकता है कि मैं उसको ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा हूँ। तो ऐसी बात नहीं है, जब भी मुझे टाइम मिलता है मैं ज्वाइन करता हूँ और उसमें मेरा बहुत अच्छा एक रोल अदा करने की कोशिश करता हूँ। इसी तरीके से कुमार भैया, शर्मिला दीदी, और परीक्षित भैया, सभी लोगों को बहुत बहुत प्रणाम और धन्यवाद। आपने मुझे अपने विचार और शेयरिंग रखने के लिए मौका दिया और इसी तरीके से मैं हमेशा आप लोगों के साथ जुड़ा रहूँगा। जब भी जरूरत पड़ी तो आप आ, मैं तो रहूँगा ही, उसके साथ साथ अपने शेयरिंग हर सेशन में मैं करता ही हूँ, बताता रहता हूँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद सभी को, नमस्ते, सभी को प्रणाम।
बात रखने के लिए मैं कुमार भैया बुलाना चाहूँगा। कुमार भैया नमस्ते।
जी नमस्ते भैया, नमस्ते सभी को। राजेश भैया के बारे में कहूँगा कि बहुत सरलता से आपने पूरी बात रखी। <laughs> तो आपका मैंने देखा है सुबह में आपके जो प्रश्न भी आते थे और जिस तरह से आप सुनने का प्रयास करते थे पूरी बात को और जिस भोलेपन से आप प्रश्न रखते थे, तो बहुत ही अच्छा है भैया। अभी भी आप मेडिकल प्रोफेशन में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में इसको लागू करने का प्रयास कर रहे हैं, जीने के भिन्न भिन्न आयामों में इसको देखने का प्रयास कर रहे हैं। थोड़ी सी और बारीकी चाहिए अभ्यास एक और दो को, क्योंकि ये जो भाव के प्रति सजग होना है वो मुख्य बिंदु है, वहाँ से फिर आगे काम शुरू होता है। तो अभ्यास एक और दो और दो में देखें तो जो शरीर संवेदना मिल रही है उसको जो हम अर्थ दे रहे हैं, है ना, उसको पहचानने से फिर हमारे अंदर वो परिमार्जन शुरू होता है। तो मैं भैया से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अगले बैच में भी जुड़े रहें और अभ्यास एक और दो को बारीकी से करें और उसका सहज रूप से प्रमाण मिलेगा आपके जीने के पूरे सारे आयामों में, है ना, आपके व्यवसाय में भी, व्यवहार में भी, कार्य में भी, शरीर का जो ध्यान रखना है उसमें भी, स्वयं में जो समाधान होना है उसमें भी। तो भैया आपकी भी शेयरिंग बहुत अच्छी रही, मेरी तरफ से आपको भी ढेर सारी शुभकामना, बधाई।
सर आ, कुमार भैया सर।
जी।
हेलो। हाँ, मिसेज यहाँ बैठे हैं, वो भी यूएच यूएचबी से और ऐसा शेयरिंग रहती है उनकी, क्वेश्चन पूछते हैं, दो दो मिनट वो भी बात करेंगे भैया जी।
हाँ हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल।
यस, मैं देता हूँ माइक।
जी जी बिल्कुल।
हेलो, हाँ, नमस्ते भैया। अ, मैं डॉक्टर दिवेकर उपाध्याय।
जी नमस्ते जी।
अ, हमने यानी यह बहुत भाग्य की चीज है कि हम दोनों ने साथ में यूएचवी ज्वाइन किया और जो भी मॉर्निंग के सेशन रहते हैं वो हम साथ में ही करते हैं, यानी उनका चालू रहता है, मैं सुनते रहती हूँ क्योंकि दोनों भी <laughs> चालू करना मोबाइल वो इको होता है, तो उनके हिस्से रोज मैं यह सब बातें जो है वो सुनती हूँ और काफी बदलाव आया है। यानी मैं तो बोलती हूँ कि यानी सडन चेंज मेरे में आ गया, जो कि मैं पढ़ाते समय या थोड़ा सा स्ट्रिक्ट ऐसा नेचर था वो काफी कम हो गया है। और बच्चों को भी यानी बहुत अच्छा लगता है। जैसा जैसा मैं यूएचवी के भी कुछ पॉइंट उनको एक्सप्लोर करते रहती, तो उनके ऊपर की वो संस्कार जो है वो गिर जाते हैं, तो वह भी काफी खुश रहते हैं। और ऐसा कहे गए तो यानी मैंने बहुत बचत किया है, यानी स्वयं की मेरी बचत बहुत हो गई है। जो यूएचवी के बारे में मैंने जो सुना था, एक्चुअली मैंने यह जो डॉक्यूमेंटेशन है यह नैक को चल लगता है, इसीलिए मैंने ये ज्वाइन किया था कि उसके सर्टिफिकेट्स हो और उस हिसाब से मैंने किया। लेकिन अभी मुझको लगता है वो सर्टिफिकेट से कहीं बढ़कर चीजें जो है वो मेरे में आ गई है और मैं हमेशा इसको अप्लाइड करती हूँ। हमेशा अपने रिलेशनशिप में जब मैं कहीं मुझको प्रॉब्लम आता है कि क्या करना चाहिए, तो आपसे आप में अगर मैं यानी वो यूएचवी की सब बातें याद आती रहती है और वो रिलेशन वैसे ही मेंटेन होते हैं। जो कॉलेज में हमारे जो स्टाफ रहता है उनके बारे में भी हमारी जो रिलेशन है, ऐसी कुछ चीजें आती है कि कहीं मैं कॉम्पिटिट ना हो जाऊं, ठीक है उनका पार्ट है तो वो उन्होंने कर लेना चाहिए, बाद में मैं करूंगी, ऐसी भावना स्वयं में आपसे आप आ गई। उससे खुद का मानसिक स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहता है। तो सब सभी को थैंक यू, धन्यवाद सर।
बहुत ही बढ़िया दीदी, बहुत ही बढ़िया। और आपके घर में तो बहुत ही सुखद अवसर है, आप दोनों लोग साथ साथ सुबह का सत्र अटेंड कर रहे हैं, वर्कशॉप कर रहे हैं।
बिल्कुल, बहुत भाग्य की चीज।
जी, बहुत सारी शुभकामना दीदी पूरे परिवार को।
थैंक यू, धन्यवाद।